तो guys there is a quick update assessment year तेईस सौ चौबीस के लिए गवर्नमेंट ने I T R one two three four सबकी जेएसएन स्कीम अभी तक यहाँ पे लॉन्च कर दी है, लेकिन जो आईटीआर फॉर्म्स होते हैं ऑनलाइन वो अभी तक एक्टिवेटेड नहीं हुए, ना ही ऑफलाइन हुए। तो फाइलिंग की शुरुआत जो है हो सकता है नेक्स्ट वीक से यहाँ पे चालू हो जाए, लेकिन तब तक जानते हैं कि ये स्कीमा वगैरह होती क्या है। तो देखिए गाइस, इसको अगर आप सिंपली अनजिप करेंगे इस फाइलों को तो इसके अंदर आपको सिंपली जेएसएन फाइल मिलती है। तो जेएसएन फाइल कुछ नहीं होता है, income tax का जो पोर्टल होता है वो जितनी भी फाइल्स होता है उसको कोई पीडीएफ के फॉर्मेट में सेव नहीं करता है, वो हमेशा जेएसएन फॉर्मेट के अंदर ही अपने पास रखता है। फॉर एग्जाम्पल गाइस, जैसे मैंने इस जेएसएन फाइल को ओपन कर लिया तो आप देख सकते हैं ये कोडिंग लैंग्वेज के अंदर आप जो आईटीआर वन या फिर आईटीआर टू या फिर आईटीआर थ्री या फिर आईटीआर फोर जो फॉर्म्स वगैरह फाइल करते हैं उसी का सिंपली जो है एक लैंग्वेज के रूप में बेसिकली ये पूरा का पूरा एक प्रोसेस रहता है, जिसके अंदर गाइस क्या होता है, इसकी केबी की जो साइज होती है वो काफ़ी ज़्यादा कम होती है। तो यहाँ पे income tax पोर्टल को जो है ज़्यादा स्पेस की रिक्वायरमेंट नहीं रहती है। अब गाइस गवर्नमेंट ने क्या किया है, अभी तक आईटीआर वन का स्कीमा यहाँ पे लॉन्च कर दिया है, आईटीआर टू का कर दिया है, आईटीआर थ्री का कर दिया, आईटीआर फोर का भी कर दिया है। तो जल्दी यहाँ पे उम्मीद है कि नेक्स्ट वीक से यहाँ पे आपकी जो ऑफलाइन यूटिलिटी होती है, बेसिकली मैं आपको दिखाना चाहूँगा कैसी होती है। जैसे अगर आप बाईस तेईस के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे आपको एक्सेल बेस्ड यूटिलिटी मिल जाती है। तो हो सकता है नेक्स्ट वीक तक बेसिकली वो यहाँ पे लॉन्च कर दे। एक्सेल बेस्ड यूटिलिटी के अलावा गाइस यहाँ पे जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है, आईटीआर जो डिपार्टमेंट है बेसिकली वो जावा बेस्ड यूटिलिटी भी यहाँ पे लॉन्च करता है। तो सबसे पहले वही अनेबल करता है। उसके बाद में जब आप अपने पोर्टल के अंदर जाते हैं तो अभी राइट now आप देखेंगे आपको ऑनलाइन कोई भी फैसिलिटी यहाँ पे नहीं मिलने वाली है। तो सबसे पहले जो उनकी शुरुआत होती है वो ऑफलाइन कॉमन यूटिलिटी फैसिलिटी से ही होती है और उसके बाद में बेसिकली वो ऑनलाइन यहाँ पे अनेबल करते हैं। तो गाइस ये था एक छोटा सा अपडेट। तो अभी तक तेईस चौबीस के यहाँ पे फाइलिंग शुरू नहीं हुई है और नेक्स्ट वीक से यहाँ पे उम्मीद है अगर ऐसा कुछ भी अपडेट आता है तो आपको इस चैनल के ऊपर जरूर सबसे पहले देखने को मिलेगा। तो गाइस प्लीज़ हमारे चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और आप लोगों के कोई भी अगर डाउट्स है तो तेईस चौबीस से रिलेटेड फाइलिंग के तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर मेंशन कर सकते हैं। Thank you guys, thank you very much.